Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में फिर से हम दो जॉब रिक्रूटमेंट का देखने वाले हैं, जो कि फर्स्ट hexaview कंपनी की तरफ से आ रही है एंड सेकंड xiaomi की तरफ से आ रही है। एंड आज की वीडियो में आप सभी एलिजिबल होने वाले हो, चाहे आपने बी बी टेक करा हुआ है, M E M tech, B C A, B S C, X Y Z आपने कुछ भी करा हुआ है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा। बताने वाला हूँ कैसे आपको अप्लाई करना है, कौन कौन के लिए अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या आपको सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है, कितनी आपको सैलरी मिलने वाली है, सब कुछ बताने वाला हूँ। एंड इन दोनों के अप्लाई का लिंक आप सभी को वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिंपल लिंक पर क्लिक करके इन दोनों को अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में आपको और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके अप्लाई नहीं करा उनके अप्लाई करेगा, अभी भी काफी एक्टिव है। तो पहले बात करते हैं hexaview कंपनी के बारे में। तो hexaview कॉन्टेस्ट करा रही है जिसका नाम है rapid hiring programme. And company अभी थ्री जॉब रोल के लिए हायर करने वाली है। फर्स्ट है मेंबर टेक्निकल स्टाफ का, सेकंड है एप्लीकेशन इंजीनियर का, थर्ड है क्यूए का, मतलब टेस्टिंग का होने वाला है। एंड सभी जॉब रोल अलग अलग होने वाले हैं, सभी का काम अलग अलग होने वाला है, सभी की सैलरी अलग अलग होने वाली है। तो आप सभी अपनी स्किल्स के अकॉर्डिंग, अपने इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग अप्लाई कर सकते हो। जब भी आप लोग फॉर्म फिलअप करोगे आपको ऑप्शन मिलने वाला है चूज करने के लिए। बात करें सैलरी पैकेज के बारे में, तो आप सभी मेंबर टेक्निकल स्टाफ के सेलेक्ट होते हो तो आप सभी को सिक्स एल का पैकेज मिलने वाला है। एंड सेकंड है एप्लीकेशन इंजीनियर का, इसके लिए आप सभी को फोर एल का पैकेज मिलने वाला है। लास्ट है क्यूए का, इसके लिए थ्री पॉइंट सिक्स का पैकेज मिलने वाला है पर एनम के हिसाब से। बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है, तो आप सभी ग्रेजुएट स्टूडेंट हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट हो तो आप सभी अप्लाई कर सकते हो। लाइक आपने बी बी टेक करा हुआ है, M E M tech, M C A, B S C, B C A, B com, जो भी आप लोगों ने करा हुआ है आप लोग एलिजिबल होने वाले हो। बात करें batch के बारे में, तो आप सभी 18, 19, 20, 21 इन चारों batch के स्टूडेंट हो तो आप सभी अप्लाई कर सकते हो। एंड आप सभी 22 batch के स्टूडेंट हो या 23 batch के स्टूडेंट हो तो आपके लिए सेकंड जॉब होने वाली है जो xiaomi की होने वाली है। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। एंड आपको सेलेक्ट होते हो डेवलपर रोल के लिए, तो आप सभी को थ्री टेक्नोलॉजी में से किसी में भी काम करने का मौका मिल सकता है। फर्स्ट है डेवऑप्स का, सेकंड है डेटा साइंस का, थर्ड है सेल्सफोर्स का। तो जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट हो उसके अकॉर्डिंग आपको जॉब रोल मिल सकता है hexaview कंपनी में। एंड इस कंपनी में आप लोग सेलेक्ट होते हो तो पहले आप सभी की ट्रेनिंग होने वाली है जो कि सिक्स मंथ की होगी। एंड उस सिक्स मंथ में आप सभी को ट्वेंटी थाउजेंड का स्टाइपेंड मिलने वाला है। एंड इसके साथ साथ कंपनी में बॉन्ड भी होने वाला है जो कि ट्वेंटी फोर मंथ का होगा। आप एटलीस्ट ट्वेंटी फोर मंथ तक कंपनी को नहीं छोड़ सकते। आप लोग सेलेक्ट होते हो कंपनी में, सेलेक्ट होते हो कंपनी को छोड़ते हो तो आप सभी को पेनल्टी पे करना पड़ेगा जो कि थ्री एल पी का होने वाला है। तो कंपनी को ज्वाइन करने से पहले सोच लेना कि आपको जॉब करनी है नहीं करनी कंपनी में। एंड सैलरी के साथ साथ आप सभी को कुछ पर्क्स एंड बेनिफिट भी मिलने वाले हैं कंपनी की तरफ से, जैसे कि हेल्थ केयर बेनिफिट्स है, फ्लेक्सिबल वर्क आवर है, रिवॉर्ड्स है, ये सारी फैसिलिटीज भी आपको मिलने वाली है आप लोग सेलेक्ट होते हो कंपनी में। बात करें आपको सिलेक्शन प्रोसीजर के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है पहले आप सभी को गूगल फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होने वाला है। इन्होंने टेस्ट का कुछ मेंशन नहीं करा हुआ है, डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होने वाला है। एंड जो कि I think आपको सेलेक्ट करने वाले हैं आपके रिज्यूमे के बेसिस पर, आपकी स्किल्स के बेसिस पर, क्योंकि जब भी आप लोग फॉर्म फिलअप करोगे आप सभी को मेंशन करना पड़ेगा आपकी स्किल्स के बारे में, आपकी कोडिंग के लेवल के बारे में, उसी के बेसिस पर आप सभी के बाद मेल आने वाला है कंपनी की तरफ से इंटरव्यू के लिए। तो जब भी फॉर्म फिलअप करो दो बार सोच के फिलअप करना, एंड रेज्यूमे भी अच्छा बनाना, उसी के बेसिस पर आपका सिलेक्शन होने वाला है इंटरव्यू के लिए। एंड जो भी आपका इंटरव्यू होने वाला है वो स्काइप पर होने वाला है, तो इसलिए आप सभी को स्काइप का अकाउंट बनाना पड़ेगा, उसकी आईडी मेंशन करना पड़ेगा इस फॉर्म में। देन आफ्टर इंटरव्यू आप लोग सेलेक्ट होते हो तो आप सभी को जॉब मिल सकती है hexaview कंपनी में, आपकी स्किल्स के अकॉर्डिंग, आपके जॉब रोल के अकॉर्डिंग। नाउ मेन पॉइंट के अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए गूगल फॉर्म का लिंक मिलने वाला है, डिस्क्रिप्शन में चेकआउट करेगा, लिंक पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद कुछ का फॉर्म खुलेगा, आपको सिंपली फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। मैंने डेमो के लिए फिलअप कर दिया है। पहले आपका फुल नेम, आपका कॉन्टैक्ट नंबर, आपकी स्काइप आईडी मेंशन करेगा, आपका पर्सनल आईडी, देन आपके कॉलेज का नाम, आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, आपका पासिंग मेंशन करेगा। देन उसके बाद अपना जॉब सेलेक्ट करेगा, आपको डेवलपर के लिए अप्लाई करना है, टेस्टिंग के लिए अप्लाई करना है, उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेगा। देन आपकी जॉब की लोकेशन, दो ही लोकेशन है, एक नोएडा है एंड सेकंड है पुणे। सेलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेगा। देन उसके बाद आप सभी को यहाँ मेंशन करना पड़ेगा अपनी कोडिंग एबिलिटीज के बारे में, आप सभी को कोडिंग आती है नहीं आती, उसके अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेगा चेकबॉक्स को। देन आप सभी किस प्लेटफॉर्म पर कोडिंग करते हो, लाइक हैकर रैंक है, हैकर अर्थ है, कोड शेप है, लीट कोड है, सेलेक्ट करेगा। सेलेक्ट करने के बाद आपकी कोई रैंकिंग है, आपके स्टार्स हैं, मेंशन करेगा। मेंशन करने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करेगा। द लास्ट में एक ऑप्शन होगा स्कोर कार्ड वाला, और आपने कोई एग्जाम दिया हुआ है लाइक एम कैट का, कोक्विप्स का, कोडबीटा का, तो आप सभी के पास उसका स्कोर कार्ड है तो आप सभी अपलोड कर सकते हो। नहीं है तो अपलोड करने की जरूरत नहीं है, लेकिन होगा तो अपलोड कर देना, आप सभी को प्रायोरिटी मिलेगी जॉब के लिए। मे भी आपको मौका मिल जाए इंटरव्यू देने का कंपनी में। देन उसके बाद सबमिट पर क्लिक करेगा, आप सभी का अप्लाई हो जाएगा एंड आपको मैसेज भी शो हो जाएगा कि आप सभी ने अप्लाई कर दिया है। एंड आप थोड़ा वेट करिएगा, आप लोग शॉर्टलिस्ट होते हो तो आप सभी का मेल आने वाला है इंटरव्यू का। इंटरव्यू क्लियर करोगे तो आप सभी को जॉब मिल सकती है hexaview कंपनी में डिफरेंट डिफरेंट जॉब रोल के लिए। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आ गया वो hexaview के बारे में। ना बात करते हैं सेकंड जॉब के बारे में जो कि xiaomi की तरफ से आ रही है। तो xiaomi ये कॉन्टेस्ट करा रही है जिसका नाम है Ode 2 Code, जो कि हैकर्स के प्लेटफॉर्म पर होने वाला है। एंड अगर आप इसमें पार्टिसिपेट करते हो, एग्जाम क्रैक करते हो, तो आप सभी को जॉब मिल सकती है xiaomi की तरफ से, गुडीज मिल सकती हैं, प्राइज मिल सकते हैं। पहले बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आप सभी 22 बैच के स्टूडेंट हो, 23 बैच के स्टूडेंट हो, तो आप सभी अप्लाई कर सकते हो। एंड आप सभी ने डिग्री में कुछ भी कराओ, B E B tech, M E M tech, B C A, B S C, diploma, X Y Z आपने कुछ भी करा हुआ है, आप सभी अप्लाई कर सकते हो। एग्जाम क्रैक करते हो तो आप सभी को जॉब मिल सकती है xiaomi की तरफ से। कंपनी ने मेंशन कर दिया है। एंड जॉब के साथ साथ आप सभी को प्राइज भी मिलने वाले हैं कंपनी की तरफ से अप टू 1 लाख तक, एंड उसके साथ साथ गुडीज भी मिलने वाली है, जैसे कि मैंने आपको बताया। बात करें आपको सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है पहले आप सभी का ऑनलाइन टेस्ट होगा जो कि एमसीक्यू बेस्ड होने वाला है, जो कि स्टार्ट होगा सेवनटीन ऑफ सितंबर से। फर्स्ट राउंड क्लियर करोगे, सेकंड राउंड देने का मौका मिलेगा, जो कि कोडिंग राउंड होने वाला है जो कि स्टार्ट होगा 24 सितंबर से। सेकंड राउंड क्लियर करोगे, देन थर्ड राउंड देने का मौका मिलेगा जो कि स्टार्ट होगा फर्स्ट ऑफ अक्टूबर से। देन उसके बाद आप सभी को जॉब मिल सकती है, internship मिल सकती है एंड गुडीज मिल सकती है। एंड एक सबसे मेन पॉइंट कंपनी ने मेंशन कर दिया है, जो भी फर्स्ट 10,000 पीपल होंगे उन सभी को मौका मिलने वाला है इस कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करने का। तो आप सभी अभी वीडियो देख रहे हो, अभी अप्लाई कर लेना। अगर 10,000 रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाते हैं तो आप सभी अप्लाई नहीं कर सकते इसके लिए, तो कोशिश करिएगा जल्दी से जल्दी अप्लाई करने का, अगर आप लोग एलिजिबल होते हो उस ड्राइव के लिए। ना मेन पॉइंट के अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए इसका लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, चेकआउट करेगा, लिंक पर क्लिक करेगा। क्लिक करने के बाद कुछ का पेज खुलेगा एंड आप सभी को एक ऑप्शन मिलने वाला है रजिस्टर वाला, उस पर क्लिक करेगा।
क्लिक करने के बाद उस टाइप का फॉर्म खुलेगा, आपको सिंपली फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। पहले आपका फुल नेम, आपका जेंडर, आपकी करंट लोकेशन, आप जहाँ भी रहते हो, आपको कॉन्टैक्ट नंबर, आपकी प्रोफाइल लिंक है तो मेंशन कर सकते हो, अदरवाइज ब्लैंक छोड़ देगा, आपको फिलअप करने की जरूरत नहीं है। आपकी यूनिवर्सिटी का नाम, आपकी पासिंग ईयर मेंशन करेगा, आपकी स्ट्रीम जो भी आपकी ब्रांच होने वाली मेंशन करेगा। Then last में रेज्यूमे अपलोड करेगा, अपलोड करने का सबमिट पर क्लिक करेगा एंड बस आप लोग तैयारी करेगा। अगर आप सभी का टेस्ट का लिंक आता है तो पहले आप सभी का एग्जाम होने वाला है जो कि एमसीक्यू बेस्ड होगा, then उसके बाद कोडिंग का राउंड होगा, then उसके बाद आप सभी को जॉब मिल सकती है, internship मिल सकती है, गुडीज मिल सकती है xiaomi की तरफ से। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी आप सभी के पास, मिस मत करिएगा, अप्लाई करिएगा, कुछ ना कुछ आप सभी को सीखने को मिलने वाला है इस अपॉर्चुनिटी से। तो I hope मैंने आपको सबको समझा दिया आपको xiaomi के बारे में। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट होता है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, टेलीग्राम पर मुझे मैसेज कर सकते हो, मैं आप सभी की हेल्प कर दूंगा। एंड इसके अलावा और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो हायरिंग कर रही हैं, एक बार चेकआउट करेगा चैनल को, सारी वीडियो मिलने वाली है। एग्जाम्पल के लिए एमडॉक है, ईपीएम है, कॉग्निजेंट है, इन्फोसिस है, इन सभी की हायरिंग हो रही है, तो चेकआउट करेगा, इन सभी का लिंक मिलने वाला है डिस्क्रिप्शन में। इनकी लास्ट डेट जल्दी ही ओवर होने वाली है, तो वीडियो देखिएगा, अप्लाई करिएगा। कोई प्रॉब्लम आती है, कोई डाउट होता है तो आप सभी मुझसे पूछ सकते हो, मैं आप सभी की हेल्प कर दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.